हेलो दोस्तों, welcome to sindhirasoi। दोस्तों आज आप सबके लिए लेके आई हूँ एक और सिंधी रेसिपी। ये है सिंधी प्याज वाले paneer की रेसिपी, जो बनता है चुटकियों में और टेस्ट इतना बढ़िया आता है कि बस आप इसे खाते ही जाओगे। अगर आपके घर पे अचानक से मेहमान आ जाएं और आपको समझ ना आए कि आप उन्हें कौन सी सब्जी बना के खिलाओ, तो ये बेस्ट ऑप्शन है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक फ्राइंग पैन लिया है, इसमें डाल दिया ऑयल। ऑयल को बढ़िया से तेज़ धुएंदार गर्म होने देंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं सरसों के तेल का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप रिफाइंड ऑयल यूज़ करोगे तो धुएंदार गर्म करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखो, तेल में से बढ़िया धुआं निकल रहा है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया। अब ऑयल में से धुआं ख़त्म हो गया है ना, इसका टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे ये paneer के क्यूब्स। यहाँ पे मैंने डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम paneer लिया है और paneer को इस तरीके से मोटे मोटे क्यूब्स में काट लिया है। इसे हाई फ्लेम पे हल्का गोल्डन कलर आने तक हम डीप फ्राई करेंगे। देखो सारा paneer मैंने ऑयल में डाल दिया। बस इसे यूं पलटते हुए फ्राई करूंगी जब तक इसमें बढ़िया गोल्डन कलर नहीं आ जाता। दोस्तों कैमरे में छींटे लगते ना, इसीलिए paneer डालते वक्त मैंने आपको नहीं दिखाया। paneer में काफ़ी मॉइस्चर होता है तो बहुत ज़्यादा छींटे इसके बाहर आते हैं जब हम इसे ऑयल में डालते हैं। ये देखो, आप देख सकते हो एक साइड से paneer में हल्का हल्का गोल्डन कलर आ गया है। बस इसी तरीके से जब दूसरे साइड से भी इसमें हल्का गोल्डन कलर आएगा, हम इसे निकाल लेंगे। paneer को कभी भी ना ज़्यादा देर के लिए फ्राई ना करें। हाई फ्लेम पे तेज़ गर्म ऑयल में जल्दी से फ्राई करके इसे निकाल लें। जितनी ज़्यादा देर के लिए paneer ऑयल में रहेगा ना, वो उतना हार्ड होता जाएगा। अगर आपको चाहिए कि आपकी सब्जी में paneer सॉफ्ट रहे तो आप बस इसे फटाफट से तेज़ गर्म तेल में फ्राई करके निकालें। paneer फ्राई हो गया। फ्राइंग पैन में से मैंने एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लिया। इसमें आधी कड़छी ऑयल रहने दिया। अब इसमें डाल दिया छः से सात बड़े प्याज। प्याज को मैंने ना इस तरीके से काटा है। देखो जैसे हम प्याज को बारीक काटते हैं ना, बस उससे थोड़ा सा मोटा यहाँ पे मैंने प्याज को काटा है। साथ ही इसमें डाल दिया paneer. इन दोनों को बढ़िया से पहले हम मिक्स कर लेंगे ताकि ऑयल में प्याज paneer सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखो, अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। गैस की फ्लेम को मैंने लो कर दिया है। इसमें डाला स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करूंगी और इसे कवर करके रख दूंगी लो फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए। देखो बस मसाले यहाँ पे हमें अच्छे से प्याज paneer में मिक्स कर देने हैं इस तरीके से। ये देखो, और गैस की फ्लेम जैसा कि मैंने बताया लो है। अब इसमें डालूंगी दो तेज पत्ते, इसे करूंगी कवर और कवर करके रहने दूंगी लो फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए। पाँच छः मिनट हो गए हैं सब्जी को लो फ्लेम पे पकते हुए। अब मैंने ढक्कन हटाया। यहाँ पे डाल रही हूँ एक बड़ा रफली कटा हुआ टमाटर और दो हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने बिल्कुल बारीक काटा है। इसी के साथ डाला एक चम्मच भर के क्रश की हुई लहसुन और आधा इंच का टुकड़ा अदरक का। आठ से दस कलियां मैंने लहसुन की ली थी, आधा इंच का टुकड़ा मैंने अदरक का लिया। दोनों को अदरक कूटने वाले में ना क्रश करके उसका पेस्ट सा बना लिया, वही मैंने यहाँ पे ऐड करा। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करूँगी।
अब इसे पकने दूँगी हाई फ्लेम पे तीन चार मिनट के लिए। दोस्तों, मुझे ना इस सब्ज़ी में प्याज का क्रंच पसंद आता है, इसीलिए अब मैं इसे हाई फ्लेम पे तीन चार मिनट के लिए कुक कर रही हूँ। अगर आपको प्याज का सॉफ्ट टेस्ट पसंद आता हो ना तो आप इस टाइम पे फिर से गैस की फ्लेम को लो कर दो और दो तीन मिनट के लिए कवर करके लो फ्लेम पे पका लो। अब यहाँ पे मैंने इसमें डाला आधा चम्मच गरम मसाले का पाउडर, इसे कवर करा, दो मिनट सिर्फ इसे लो फ्लेम पे रहने दिया ताकि बढ़िया सा फ्लेवर मसालों का, गरम मसाले का, अदरक लहसुन का सब्जी में आ जाए। अब यहाँ पे डाला खूब सारा बारीक कटा हरा धनिया, इसे अच्छे से मिला लिया, गैस की फ्लेम को ऑफ किया। तेज पत्ता मैंने अब निकाल लिया है क्योंकि अब हम इसे सर्व करने वाले हैं। देखा दोस्तों कितनी जल्दी बन गई है सब्जी, दस मिनट भी नहीं लगे और हमारी सब्जी बन के रेडी है। तो आप कभी अगर अचानक से आपके घर पे गेस्ट आ जाए और आपको उन्हें कोई बढ़िया paneer की डिश बना के खिलानी हो और आपको समझ नहीं आ रहा हो कि इतनी फटाफट से कौन सी रेसिपी बनेगी, तो ये ट्राई कर लेना, आपके गेस्ट को बहुत पसंद आएगी। ये देखो दोस्तों, इसे आप दाल चावल रोटी जिसके साथ भी सर्व करोगे उसके साथ ये बेस्ट जाती है। तो दोस्तों आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल sindhirasoi को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं कल एक और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।